Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Raymond limited की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। ऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट आउट हो चुका है क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। और गाइस, पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे, लैक्स में नंबर्स है। इनकम की बात करें, इस बार का इनकम है twenty six hundred eighty eight crore का, पिछले क्वार्टर में twenty four hundred fifty crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में twenty one hundred ninety two crore का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज करता हुआ नजर आ रही है। एक्सपेंस कंपनी का हुआ है twenty three hundred sixty four point four crore का, पिछले क्वार्टर में twenty one hundred ninety eight crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में nineteen hundred thirty nine crore का एक्सपेंस हुआ था। जबकि एक्सपेंसेस भी quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। जिसके बाद यहाँ पे गाइस एक्सेप्शनल आइटम्स में तीन पॉइंट सेवन करोड़ का कंपनी को जो है खर्च हुआ है, one hundred seven point sorry ten point seven crore का खर्च हुआ है। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है three hundred twelve point three crore का, पिछले क्वार्टर में टू हंड्रेड फोर्टी एट करोड़ का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में one hundred seventy three point three crore का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज होता हुआ नजर आ रही है। नेट प्रॉफिट two hundred twenty nine point seven crore का, पिछले क्वार्टर में one hundred eighty five point three crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में one hundred ninety six point four crore का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस इस बार का thirty four point four five rupees का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में कंपनी का इनकम है ninety two hundred eighty five point six crore का, ट्वेंटी थ्री में eighty three hundred thirty six point nine crore का इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस eighty three hundred sixty nine point nine crore का और ट्वेंटी थ्री में seventy five hundred seven point nine crore का एक्सपेंस हुआ था, जबकि एक्सपेंस में भी इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। उसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है गाइस कंपनी को 43 करोड़ के एक्सेप्शनल आइटम्स में खर्च हुआ था, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है one hundred eighteen hundred sixty five point seven crore का, ट्वेंटी थ्री में सेवन हंड्रेड थर्टी सेवन करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है जो कि इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट one hundred sixty four sorry sixteen hundred forty three crore का और ट्वेंटी थ्री में five hundred thirty six में नाइन करोड़ का नेट प्रॉफिट है, इंक्रीज किया है। ईपीएस कंपनी का two hundred forty six point zero seven rupees का ट्वेंटी थ्री से इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज करता हुआ नजर आ रही है। अगर हम सेगमेंट वाइज बात करें तो textile, shirting, apparel, garmenting, tools and hardware, auto components, precision, real estate and development of property, others, इन सभी को ऐड करके रेवेन्यू हुआ है। क्वार्टर एंडेड में भी इंक्रीज हुआ है और फाइनेंशियल ईयर एंडेड में भी। तो गाइज यहाँ पे कंपनी का कंसोलिडेटेड बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया है। अगर हम इसके बात करें गाइस कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन तो sixteen point seven one percent का, प्रॉफिट मार्जिन eight point eight one percent का। ऑपरेटिंग मार्जिन तो इंक्रीज है लेकिन profit margin year on year में डाउन देखने को मिला है। और अगर हम इसके स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करें गाइस तो कंपनी का जो इनकम है इस बार का अगर देखा जाए तो two two thousand sixty sorry two thousand seventy six point eight crore का इनकम है, पिछले क्वार्टर में eighteen hundred forty four point eight crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में fifteen hundred sixty two point six crore का इनकम था। Income quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 1792.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1633.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1352.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जबकि expense quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सेप्शनल आइटम्स में 19 करोड़ का खर्च हुआ है, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 265.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 210.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 118.4 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 195.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 161 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 153.5 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। EPS twenty nine point three seven rupees का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रही है। तो गाइस कंपनी का क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। वहीं अगर हम इसके शेयर की बात करें तो twenty two hundred thirty nine rupees पे आज अभी ट्रेड कर रही है और 2.4% का क्रैश करता हुआ नजर आया। गाइस यहाँ पे कंपनी का रिजल्ट बहुत स्ट्रॉन्ग हुआ, लेकिन उसके बाद भी कंपनी के शेयर में फॉल देखने को मिला है। और अगर हम इसके शेयर की बात करें तो वन वीक में सिक्स परसेंट का प्रॉफिट दे चुका है, वन मंथ में सिक्सटीन परसेंट का प्रॉफिट मिल चुका है, थ्री मंथ में ट्वेंटी सिक्स परसेंट का। तो गाइस यहाँ पे कंपनी जो कॉन्स्टेंटली इंक्रीज करता हुआ नजर आ रही है। और गाइस अगर देखिए कंपनी जो है सो लॉस में ओपन हुआ था, मतलब कंपनी जो मार्केट जो है लॉस में ओपन हुआ था, लेकिन उसके बाद कंपनी थोड़ा सा रिकवर करता हुआ नजर आया, क्योंकि रिजल्ट बहुत अच्छी पेश किया है, इसलिए गाइस कंपनी अब यहाँ से रिकवर करने की कोशिश कर रही है। और अगर देखा जाएगा तो आज के दिन मैक्सिमम कंपनी जो बड़े बड़े कंपनी जैसे पेज इंडस्ट्रीज हो गया, केपीआर मिल, ट्राइडेंट हो गया, स्वान एनर्जी, वेल raymond के साथ फिर वेल्सपुन लाइविंग है, आलोक इंडस्ट्रीज, मैक्सिमम कंपनीज में गाइस आज के दिन फॉल देखने को मिला है। मतलब कि आज के दिन इन सब मतलब कि जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, टेक्सटाइल सेक्टर है गाइस, इसमें बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल रहा है आज के दिन, इसलिए गाइस कंपनी में फॉल हुआ है। और लेकिन जो रिजल्ट पेश किया गया इसके कारण कंपनी का जो शेयर है थोड़ा सा रिकवर कर रही है, लॉसेस जो है सो रिकवर करने की कोशिश कर रही है। तो गाइस अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं फ्रेश एंट्री, तो गाइस वेट कीजिए, वेट एंड वॉच कीजिए, क्योंकि ऑलरेडी कंपनी का प्राइस ओवर जा चुका है। और अगर आप ऑलरेडी इसके शेयर ले रखेगा तो आप इसको होल्ड कर सकते हैं। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं, अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.